पश्चे मंगाल से वहाँ एडी ने टीमसी नेता शाजाशेक की संपत्यों को कुर कर दिया एडी ने शाजाशेक की 14 चल अचल संपत्यों को कुर किया एडी ने उनके दो बैंक खातों खाते भी सीज़ कर दिये एडी के सूत्रों के मताबिक उन दोनों बैंक खातों में करीब 13 करोड रुपए जमाती शाजान शेक पर एडी ने ये एक्शन पश्चिमंगाल के कोलकता और संदेश खाली में बनाए गई संपत्यों पर लिया और एडी के बाद संदेश खाली केस में सीबी आई की भी एंट्री हो गई कलकता हाई कोट ने एडी की टीम पर हुए हमले का केस सीबी आई को सौप दिया इसके बाद बिना देर कीए सीबी आई के अधिकारियों की एक टीम कोलकता में पुलिस मुख्यालय पहुँच गई ताकि केस से जोड़ी प्शारिक थाएं पूरी की जा सकें पांच जन्वरी को जब ED की टीम संदेश खाली में उनसे पूश्टाच के लिए पहुंची थी उस वक्त ED की टीम पर वहां के लोगों ने हमला कर दिया था उसी मामले में बंगाल पुलिस ने शाजान शेख को 29 फरवरी को गरफतार किया था और कोट ने दस दिन के लिए उन्हें पुलिस की एरासत में भेज दिया था लेकिन बीजेपी का आरोप है कि ममता बेनरजी की सरकार जान बूज कर शाजां शेख को बचाने में लगी है इसलिए मामले की जाँच सीबी आई को सौंपने के हाई कोट के फैसले पर बंगाल सरकार बढ़क गई और हाई कोट के फैसले के खिलाफ उसने सुप्रीम कोट का दरवाजा खटकटा दिया इसलिए काफी देर तक पुलिस मुख्याले में वक्त गुजारने के बाद सीबी आई अधिकारियों को खाली हाथ ही लोटना पड़ा इस बीज संदेश खाली मामले की गूंज यूपी के मव में भी सुनाई दी जहां बीजेपी की छात रिकाई एबी वीपी के कारेकरताओं ने ममता बेनरजी का पुतला फूंक कर प्रदर्शन किया उन्होंने आरोफ लगाया कि संदेश खाली में महिलाओं के यौन उत्पीणन के मामले में ममता ने अपने नेताओं को बचाने की कोशिश की और इसी बात पर विरोध दर्ज कराने के लिए एबी वीपी के कारेकरताओं ने ममता बेनरजी का पुतला फूंका प्रदर्शन के दोरान एबी वीपी की कई कारेकरता हाथों में तख्तियां लेकर सडकों पर बैठी दिखाई दी वो बीज बीच में पश्चि मंगाल की मुख्य मंतरी ममता बेनरजी के खिलाफ नारे भी लगाती रही उन्होंने आरोफ लगाय कि संदेश खाली में महिलाओं के यौन उत्पीनन के मामले में ममता बेनरजी ने चुपपी सादे रखी इस मामले में टी-मसी नेता शाजान शेफ और उनके कई साथी आरोफी है इसे लेकर पिछले महीने कई दिनों तक संदेश खाली में महिलाओं ने आगजनी और प्रदर्शन भी किये थे माना जा रहा है कि आने वाले लोकसभा चुनावों में BJP संदेश खाली की महिलाओं के आरोपों को बड़ा चुनावी मुद्दा बनाएगी कि हम्मान जली की महिए बनाश है चुनावी जिए भी की महीं ओयर Ihnen को बड़ा है मंहीं मुद्दा बनाश है